जय हिंद साथियों, आज की क्लास में हम जानेंगे अनुवांशिकता और विकास यानी कि HEREDITY और EVOLUTION के बारे में। देखो ये जो टॉपिक है ना बहुत बोरियत टाइप का है, लेकिन फिर भी मैं बहुत इंटरेस्टिंग बनाने की इसको कोशिश करूंगा। बस आप एक एक चीज़ों को ध्यान से समझते जाना, सभी चीज़ें समझ में आ जाएंगी, क्योंकि एग्जाम में इस चैप्टर से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि अनुवांशिकता है क्या, अनुवांशिकता यानी HEREDITY आखिरकार क्या है। तो अनुवांशिकता का मतलब होता है माता-पिता से उनकी संतान में लक्षणों का आना, क्या कहलाता है, अनुवांशिकता। जैसे अमिताभ बच्चन को सबने देखा है, जया बच्चन को भी सभी ने देखा है और अभिषेक बच्चन को भी सभी ने देखा है। तो अमिताभ बच्चन की हाइट ज़्यादा है, जया बच्चन की हाइट कम है, लेकिन इनकी संतान कौन, अभिषेक बच्चन की हाइट क्या है, ज़्यादा है। क्यों ज़्यादा है? क्योंकि अमिताभ बच्चन की हाइट ज़्यादा है। यानी कि कहीं ना कहीं समझ में आ रहा है कि माता-पिता से कहीं ना कहीं गुणों का क्या हुआ है, लक्षणों का क्या हुआ है, ट्रांसफर हुआ है। अब भले वो पिता की ओर से हुआ हो, माता की ओर से हुआ हो। जैसे मान लो किसी की माता का कलर एकदम काला है, ठीक, पिता का कलर गोरा है, लेकिन बाल क्या है, घुंघराले हैं। तो पता चल रहा है कि जो संतान हुई वो कलर में काली और बाल कैसे हो गए, घुंघराले हो गए। तो कहीं ना कहीं लक्षण क्या हुए, ट्रांसफर हुए ना, कहीं ना कहीं लक्षण ट्रांसफर हुए। किसके कारण हुए, अनुवांशिकता के कारण। ये जो लक्षणों का ट्रांसफर हुआ इसी को क्या बोलेंगे, अनुवांशिकता बोलेंगे। फिर बात करते हैं अनुवांशिकता और अनुवांशिकी में अंतर होता है। अनुवांशिकता का मतलब लक्षणों का आना, और जो, अ, अनुवांशिकी, अनुवांशिकी को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, जेनेटिक्स बोलते हैं। जेनेटिक्स का मतलब होता है कि इसके अंदर हम किसकी स्टडी करते हैं, अनुवांशिकता यानी HEREDITY की स्टडी करते हैं। समझ में आ रहा है? यानी कि स्टडी ऑफ HEREDITY क्या बोलेंगे उसको, अनुवांशिकी या जेनेटिक्स बोलेंगे। इसके अंदर ही हम क्या करते हैं, इनकी पढ़ाई करते हैं। फिर HEREDITY का जो वाहक है वो क्या है, तो वो वाहक क्या है, वैसे तो नॉर्मली आपको क्या लगाना है, अगर ऑप्शन में जीन मिल रहा है तो आपको जीन लगाना है, है ना। ये ऑप्शन में नहीं दिए हैं, अगर सभी दिए हैं और ऑल ऑफ दिस करके ऑप्शन दिया हुआ है तो सभी हैं, क्योंकि देखो क्रोमोसोम, डीएनए और जीन ये तीनों ही क्या है, HEREDITY के वाहक हैं। पर मेनली, मेनली अधिकतर जो देता है क्वेश्चन में तो जीन को देता है, तो इस चीज़ को भी थोड़ा ध्यान रखना। अगर ये दोनों ऑप्शन में नहीं है तो जीन लगाना है, मान लो जीन नहीं दिया और क्रोमोसोम नहीं दिया, डीएनए दिया तो फिर उसको लगाना है। तो ये चीज़ को थोड़ा ध्यान रखना। तो HEREDITY का वाहक क्या है, जीन भी है, डीएनए भी है और क्रोमोसोम भी है। और ये सब चीज़ें मैं पहले पढ़ा चुका हूँ। फिर बात करते हैं आधुनिक अनुवांशिकी का जनक। देखो यहाँ से दो चीज़ याद रखना, वो पूछे कि अनुवांशिकी का जनक किसे कहा जाता है, तो किसको बोलते हैं, ग्रेगर मेंडल को बोलते हैं। फिर अगर वहीं बोल दिया कि आधुनिक अनुवांशिकी का जनक किसे कहते हैं, तब भी आंसर क्या लगाना है, ग्रेगर मेंडल लगाना है। दोनों ही कंडीशन में कौन को लगाना है, ग्रेगर मेंडल को लगाना है।
अब बात करते हैं कि ये जो अनुवांशिकी है इसका कहीं ना कहीं क्या करना पड़ेगा, अध्ययन करना पड़ेगा। अब अध्ययन करने के लिए कुछ ना कुछ तो लेना पड़ेगा। तो ये ग्रेगर मेंडल ने एक्सपेरिमेंट किया, लेकिन किस पे किया, तो इन्होंने लिया किसको, मटर का पौधा। किसको लिया, मटर का पौधा। तो पहली चीज़ तो ये याद रखो कि जो मटर का पौधा है उसका वैज्ञानिक नाम क्या है, तो पाइसम सटाइवम। क्या नाम है, पाइसम सटाइवम। ये याद रखना, कई एग्जाम में इसको पूछ लेता है कि मटर के पौधे का वैज्ञानिक नाम क्या है, तो पाइसम सटाइवम इसको बोलते हैं। अब एक्सपेरिमेंट में इन्होंने मटर का पौधा ही क्यों लिया, वो चीज़ भी एक अलग है। क्यों? क्योंकि और कुछ भी ले सकते थे भाई, वो तो वो तो कुछ भी ले सकते थे, तो उसके रीजन लिखे हुए हैं। अब एक्सपेरिमेंट करने वाला, मान लो आप ही एक्सपेरिमेंट कर रहे हो, ठीक है, मान लो आप ही एक्सपेरिमेंट कर रहे हो और आपने एक्सपेरिमेंट करने के लिए इंसानों को ही चुन लिया, चुन लिया, ठीक है, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा उसकी कितनी पीढ़ियों का अध्ययन कर पाओगे, एक पीढ़ी, दो पीढ़ी, तीन पीढ़ी। और अगर आप बीच में टै बोल गए, अगर आप बीच में टै बोल गए तो क्या आप स्टडी कर पाओगे? नहीं कर पाओगे। क्यों? क्योंकि इनका जीवन साइकिल क्या है, लंबा है, और तुम्हारा जीवन साइकिल क्या है भाई, मतलब बराबर ही है ना लगभग लगभग। अब कोई ऐसी चीज ली जाए जिसका कि जीवन चक्र छोटा हो, तो उससे क्या होगा कि आप जो है ज़्यादा बार क्या कर पाओगे, उसके लक्षणों का पता लगा पाओगे, यानी कि अलग-अलग बार आप क्या कर पाओगे, एक्सपेरिमेंट कर पाओगे। इसीलिए जो है इन्होंने मटर का पौधा चुना। सबसे पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट यही है, जीवन चक्र छोटा। जितना जीवन चक्र छोटा होगा उतना ज़्यादा क्या है, अध्ययन हम कर सकते हैं उस चीज़ पे, क्योंकि जल्दी से बढ़ेगा और फिर जल्दी से फल देगा, फिर हम जल्दी से जो मतलब जिस भी प्रकार से हम एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं वो जल्दी से जल्दी कर पाएंगे। पता चल रहा कोई ऐसी चीज़ ले ली जिसमें जिसका जीवन चक्र बहुत ज़्यादा लंबा है और हम बीच में टै बोल गए, तो हम कैसे करके हम कैसे करके उसका अध्ययन करेंगे, नहीं कर पाएंगे। तो हमको चीज़ ऐसी लेनी पड़ेगी जिसका क्या हो, जीवन चक्र छोटा हो। इसीलिए इन्होंने मटर का पौधा ले लिया। फिर आगे बात करते हैं उभयलिंगी ने बाइसेक्सुअल। ये भी एक बेनिफिट है। क्यों बेनिफिट है? पहली चीज़ तो उभयलिंगी ने बाइसेक्सुअल का मतलब ये होता है कि एक ही पौधे में मेल भी होगा और फीमेल भी होगा, यानी उसका जो फ्लावर वाला भाग होगा उसी में मेल उसी में फीमेल होगा। तो इसीलिए उसमें क्या है ना, सेल्फ पॉलिनेशन भी हो सकता है और हम कृत्रिम यानी कि कृत्रिम रूप से परागण भी करा सकते हैं। तो ये भी एक बेनिफिट है बहुत बड़ा कि जब हमारा मन हुआ तब हम अपने हिसाब से उसको कर सकते हैं, ऐसा हर किसी के साथ नहीं कर सकते ना। तो ये चीज़ है, कृत्रिम परागण वाली बात हो गई। और इसके क्या थे, सात विरोधी लक्षण। पहली चीज़ तो एग्जाम में कभी-कभी ये पूछ देता है कि मेंडल का जो मतलब मेंडल का जो नियम था या मेंडल ने जो एक्सपेरिमेंट किया था उसमें कितने ट्राइड्स लिए थे। ट्राइड्स का मतलब लक्षण, तो उसमें कितने थे, सात ट्राइड्स। क्या थे, सात लक्षणों के आधार पर किया था। ये चीज़ ध्यान रखना। और इनके फ्यूचर कितने थे, चौदह थे। कुछ इसी प्रकार के फ्यूचर, जैसे जीवन चक्र छोटा है, जल्दी से जो है, जैसे ये सेल्फ पॉलिनेशन है, उसके बाद में कृत्रिम परागण भी कर सकते हैं। तो ऐसे करके कितने फ्यूचर थे, चौदह फ्यूचर थे और सात क्या थे, ट्राइड्स थे। तो ये दोनों चीज़ भी यहाँ से आपको ध्यान रखना है।
फिर इसमें देखते हैं कि ये विरोधी लक्षण में कुछ कॉमन कॉमन चीज, जैसे कि बीज के आधार पर बताऊं, बीज के आधार पर कैसा, बीज के आधार पर कैसा, तो बीज के आधार पर ऐसा भैया कि कुछ देखने को मिल रहे हैं गोल, कुछ देखने को मिल रहे हैं झुरीदार टाइप के, है ना। तो ये अलग-अलग हुए, तो अलग-अलग हुए का मतलब भाई ये एक गोल है, ये झुरीदार है, मतलब कुछ ना कुछ तो हो रहा होगा ना जिससे कि ये दोनों अलग-अलग हैं। फिर हम इसको क्या है एक्सपेरिमेंट में ले सकते हैं काफ़ी आसानी से। फिर उन्होंने देखा कि कुछ मटर के पौधे हैं तो उसमें जो फूल खिल रहे हैं वो बैंगनी कलर के हैं, कुछ में सफ़ेद कलर के हैं। तो उनने कहा यार ये अलग-अलग क्यों हैं, अलग-अलग होंगे तभी तो हम उस पर अध्ययन कर पाएंगे ना, तभी तो हम उसका क्या कर पाएंगे, क्रॉस करा पाएंगे। तो इसीलिए कलर का भी बेनिफिट मिल गया। फिर हाइट, हाइट में देखा तो कुछ तो भैया लंबे लंबे और कुछ जो है छोटे छोटे, तो ये भी एक बेनिफिट मिल गया। तो कुछ इस प्रकार से सात जो है उन्होंने, जैसे ये फली, अब फली में देखो, जैसे देखो एक सिंपल सी चीज़, मटर की फली सबने खाई है, तो उसमें देखा होगा जो डार्क ग्रीन कलर की आती है ना वो बहुत मीठी लगती है और स्वादिष्ट एक नंबर, मज़ा आ जाता है मतलब। और एक आती है जो थोड़े भूरेपन पे रहती है, मोटी सी रहती है, और उसके उसमें खाओ ना उसको तो उसको खाने में मज़ा ही नहीं आता। हमारे घर आती ना तो आधा किलो वैसे ही साफ कर देते हैं, अगर वो अच्छी वाली आई तो खा ली और नहीं तो वो पड़ी रहती। तो कुछ क्या है ऐसी इसमें भी, ये जो फली है देखो जैसी चिकनी दिख रही है ऊपर से, ये कैसी दिख रही है, बीजों को कवर कर ली थोड़ा थोड़ा, उसके अंदर जो मटर के दाने हैं उसको कवर कर ली। तो कुछ इन कैरेक्टर के ऊपर ही क्या किया इन्होंने, अध्ययन किया। वैसे तो ये सात थे, मैं यहाँ पे लिस्ट लगा दूंगा तो आप उसमें पूरा देख लेना कि किस किस आधार पे किया है। वैसे ज़्यादा जानने की ज़रूरत नहीं है, जितना जितना मैं बता रहा हूँ बस उतना समझ लो, क्योंकि ये चीज़ समझने की है कि आप किस हिसाब से इसमें जो है, जैसे गोल है, झुरीदार है, बैंगनी है, सफ़ेद है, तो इस आधार पे क्या है इसका अध्ययन करने में आसानी होगी। इसीलिए किसको चुना गया, मटर के पौधे को चुना गया। अब बात करते हैं आगे एलील की। एलील आखिरकार क्या है, ये चीज़ों के ये छोटी छोटी चीज़ें हैं ना, आपको पता होनी चाहिए, क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन पूछ देगा कि एलील किसको बोलते हैं, फिर गड़बड़ हो जाएगा। तो क्या होता है, जीन का भिन्न रूप, जीन का भिन्न रूप ही क्या कहला रहा है, एलील कहला रहा है। कैसे, मान लो, मान लो हम कलर ले रहे हैं, क्या ले रहे हैं, कलर ले रहे हैं, रंग ले रहे हैं, ठीक है। तो रंग को हमने, कलर को मान लो हमने सी से दे, दर्शा दिया, ठीक है, हमने किससे दर्शा दिया, सी से। तो एक को बोल दिया, मान लो हमने वॉयलेट कलर लिया तो उसको वी बता दिया, हमने मान लो रेड कलर लिया तो उसको आर से डिनोट कर दिया। तो ये इसको बताने के लिए ये जो ये जो ये ये हमने जो कलर बताया ना, बताया ना, तो ये क्या हुआ, जीन का ही तो क्या है, रूप है ना, अलग अलग कलर को बता रहा है, एक एक बैंगनी बता रहा है, एक क्या बता रहा है, लाल कलर बता रहा है। तो यही क्या है, एलील है। जैसे कि यहाँ पे समझो ये हाइट थी, तो हाइट को हमने एक एक हाइट लंबी ले ली, एक हाइट कैसी ले ली, बोना ले ली।
अब समझना कि इसमें जो लंबा था उसको हमने कैपिटल टी से डिनोट कर दिया और जो बोना था हमने उसको स्मॉल टी से डिनोट कर दिया। तो ये जो सिंगल सिंगल फॉर्म है ना, ये टी था कैपिटल टी या स्मॉल टी, यही क्या है, एलील है, यही क्या है, एलील है। और इसको बोलोगे क्या तो जीन का भिन्न रूप, क्योंकि ये जीन के अंदर ही तो है लंबा जीन, कौन सी चीज़ लंबा बना देगा, कौन सा चीज़ बोना बना देगा, तो ये क्या है, एलील है। इतना समझ में आ गया होगा। फिर आगे बात करते हैं फिनोटाइप की। फिनोटाइप जो होता है, फिनोटाइप जैसे ही आए ना वैसे दिमाग में याद रखना, जो चीज़ हम फिजिकली देख सकते हैं, फी से फिनोटाइप, फी से फिजिकल या भौतिक रूप से जो चीज़ हम देख सकते हैं, यानी कि जैसे मान लो आ, सिंपल सा आप एक उदाहरण ले लो, जैसे कोई व्यक्ति काला है, ठीक है, तो हम देख के बता सकते हैं ना कि वो काला है। उसके बाल अगर घुंघराले तो हम देख के बता सकते हैं कि उसके बाल कैसे हैं, घुंघराले हैं। कोई लंबा है तो हम देख के बता सकते हैं कि लंबा है, कोई बोना है तो देख के बता सकते हैं कि वो बोना है। तो ये जो फिजिकल, फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक जो हमें दिख रही है, जो हमें दिख रही है, उसी को क्या बोलते हैं, फिनोटाइप बोलते हैं। जैसे कि कलर हुआ, हाइट हुआ, मैंने एग्जांपल दे के आपको बता दिया, ये चीज़ क्या हुई, फिनोटाइप हुई। फिर आगे बात करते हैं, आगे बात करते हैं जीनोटाइप की। किसकी, जीनोटाइप की। एक है फिनोटाइप, दूसरा है जीनोटाइप। जीनोटाइप का मतलब होता है जीवधारी की जीनी संरचना, यानी कि जीवधारी की जीनी संरचना आखिरकार कैसी है। जैसे कोई चीज़ अगर लंबी है तो उसके अंदर जो है डबल टी, यानी कि दो एलील होंगे और दोनों के दोनों कैपिटल टी वाले हुए हो सकते हैं। कोई चीज़ बोनी है तो उसमें दोनों स्मॉल वाले हो सकते हैं, और कोई चीज़ लंबी है तो उसमें कैपिटल टी स्मॉल टी दोनों हो सकते हैं। क्यों होंगे, कैसे होंगे वो मैं आगे बता दूंगा। तो ये चीज़ आपको इतनी समझ में आई। तो ये चीज़ क्या है, जीनोटाइप, यानी दोनों को मिला, ये दो, ये ओरिजिनल चीज़ है ना, ओरिजिनल लंबा है, ओरिजिनल बोना है। जैसे एक समझाने की दृष्टि से मैं आपको बताऊं कि मान लो ये अमिताभ बच्चन है, अमिताभ बच्चन है, हाइट ज़्यादा है, लंबा, तो उसके अंदर जो जीन, जो एलील होंगे ना वो दोनों ही क्या होंगे, कैपिटल टी प्रकार के होंगे। फिर हमने ले ली बोनी में कौन, जैसे मान लो हाइट कम है किसकी, जया बच्चन की, तो हमने ले लिया दोनों स्मॉल टी ले लिए। अब मान लो अगर क्रॉस कराया, जैसे अभिषेक बच्चन है, तो अभिषेक बच्चन जो है कि हाइट ज़्यादा है, हाइट ज़्यादा है, तो हाइट ज़्यादा है का मतलब क्या है, कैपिटल टी और स्मॉल टी आएंगे दोनों के गुण, मतलब कि दोनों एलील आए, लेकिन बात क्या हो गई यहाँ पे, लंबा। तो ये, ये जो जीनोटाइप का मतलब क्या है, जीवधारी की जीनी संरचना, यानी कि इसके अंदर कैसी संरचना है, ये जैसे डबल टी है, ये स्मॉल टी है, ये कैपिटल टी स्मॉल टी है, यही चीज़ क्या है, यही चीज़ क्या है, जीनोटाइप है, यानी कि जीन का टाइप कैसा है, जीनोटाइप। इतना समझ में आ गया होगा। और फिर वहीं अगर मैं फिनोटाइप की बात करूं तो वही बोल सकते हो ना आप, अभिषेक बच्चन को देख के बता सकते हो ना कि हाइट ज़्यादा है, कलर कैसा है, बात समझाने के लिए समझ में आ रही होगी यहाँ पे कि फिनोटाइप का मतलब क्या है, जीनोटाइप का मतलब क्या है और एलील का मतलब तो ये एक सिंगल सिंगल जो बन रहा है, जैसे लंबा है तो उसको टी से डिनोट कर दिया, बोना है तो स्मॉल टी से डिनोट कर दिया, वो वाली बात है। इतनी चीज़ क्लियर हो गई होगी। फिर आगे बात करते हैं ट्राइड्स की। ट्राइड्स का मतलब लक्षण। तो लक्षण इसमें क्या होते हैं, दो प्रकार के मेनली, एक होता है डोमिनेट और एक होता है रेसेसिव। अब देखो डोमिनेट और रेसेसिव का मतलब क्या होता है। डोमिनेट का मतलब क्या हो रहा है, डोनेट करने से, समझना, डोनेट डोमिनेट का मतलब क्या हो रहा है, डोमिनेट करने से। यानी आप ऐसा बोल सकते हो कि इससे, इससे क्या होगा, कोई लक्षण निकलेगा बाहर। और रेसेसिव का मतलब बोल सकते हो ऐसा, आप तो ये समझो कि डोमिनेट क्या है, भारी चीज है, भारी चीज है। डोमिनेट क्या है, भारी है, वजनदार चीज है। और रेसेसिव का मतलब क्या है, रेसेसिव का मतलब कमजोर चीज है। क्या है, कमजोर चीज है। जैसे अभिषेक बच्चन के केस में अमिताभ बच्चन की हाइट ज्यादा थी ना, अमिताभ बच्चन का जो हाइट वाला जीन था वो क्या था, डोमिनेट था, डोमिनेट था। और जया बच्चन का जो हाइट वाला था वो रेसेसिव था। तो क्या हुआ कि जो डोमिनेट वाला कैपिटल टी था और जो बोना वाला स्मॉल टी था, तो कैपिटल टी ने इस स्मॉल टी को क्या कर दिया, दबा दिया। यानी कि जो गुण ऑल ओवर निकल के आएगा ना, वो क्या आएगा, कैपिटल टी स्मॉल टी आएगा, लेकिन हाइट क्या लेके आएगा, ज्यादा ही लेके जाएगा, जिस जो कि किसकी है, अभिषेक बच्चन की। तो ऐसी ही बात यहाँ पे हाइट की अगर बात करूं तो लंबे में डबल टी था, बोने में स्मॉल टी था, लेकिन जब इनका क्रॉस होगा ना तो जो, जो भी अगर पौधे की बात करें तो पौधा जो होगा वो लंबा निकल के आएगा। कैसा निकल के आएगा, लंबा निकल के आएगा। वहीं अगर मैं कलर की बात करूं तो कलर में डोमिनेट अगर वी, डोमिनेट अगर बैंगनी कलर है और रेसेसिव अगर वाइट कलर है, तो रेसेसिव का मतलब कमजोर, रेसेसिव का मतलब कमजोर हो गया, और डोमिनेट का मतलब क्या हो गया, डोमिनेट का मतलब मजबूत हो गया, उसका मतलब भारी पड़ेगा। वो किस पे भारी पड़ेगा, रेसेसिव पे भारी पड़ेगा। और इन दोनों का जब क्रॉस कराओगे ना तो कलर कैसा लेके आएगा, बैंगनी। क्यों? क्योंकि इसको सफेद कलर को वो दबा देगा, उसको वो दबा देगा क्योंकि वो कमजोर है। और ये क्या है, भारी है, मजबूत है। कौन, डोमिनेट। इसीलिए कलर कैसा लेके आएगा, बैंगनी लेके आएगा। और यही के, यही केस इसमें भी होगा, कोई चीज़ बोनी है और कोई चीज़ लंबी है, अगर डोमिनेट अगर लंबा है, डोमिनेट अगर लंबा है तो पौधा कैसा होगा, लंबा होगा। तो मेरे हिसाब से इतना समझ में आ गया होगा, इसका ले लो स्क्रीनशॉट। अब आगे हम समझते हैं मोनोहाइब्रिड क्रॉस के बारे में। तो कुछ भी नहीं है, मोनोहाइब्रिड क्रॉस का मतलब ये होता है कि जिसमें क्या हो, सिंगल लक्षण ले रहे हो, कोई भी सिंगल लक्षण, यानी कि स्टडी ऑफ सिंगल ट्राइट की।
यानी कि कोई भी एक चीज़ का लक्षण, जैसे मान लो हमने हाइट का ले लिया या फिर हमने कलर का ले लिया, इस टाइप से कोई भी एक लक्षण लेकर के अगर हम उसमें क्या करा रहे हैं, उनका क्रॉस करा रहे हैं, तो इसको क्या बोलते हैं, मोनोहाइब्रिड क्रॉस बोलते हैं। वैसे मैं लास्ट में बता दूंगा कि इसमें कौन-कौन सी चीज़ें ध्यान रखना है, ज़्यादा कुछ देख के घबराना नहीं, मैं आपको केवल समझाने के लिए बता रहा हूँ और जो एग्जाम के हिसाब से याद रखने योग्य होगा मैं वो भी आपको बता दूंगा। तो देखो इसमें क्या होता है, मान लो मान लो हमने ले लिया एक शुद्ध, एक हमने ले लिया शुद्ध लंबा पौधा, ठीक है, एक शुद्ध लंबा पौधा ले लिया। शुद्ध लंबा लोगे तो दोनों टी टी होगा कैपिटल वाला, है ना, लंबे को कैपिटल टी से बता रहे हैं। फिर हमने ले लिया एक शुद्ध बोना पौधा, कैसा ले लिया, शुद्ध बोना पौधा, ठीक है, यानी कि स्मॉल टी स्मॉल टी, ये ले लिया हमने। तो सबसे पहले क्या होता है, गैमीट बनेगा। तो गैमीट बनेगा का मतलब क्या होगा, ये दोनों अलग-अलग होंगे। क्या होंगे, दोनों अलग-अलग होंगे। अलग-अलग कैसे होंगे, ये कैपिटल टी, ये कैपिटल टी, ये एक सिंगल हो गया, ये एक सिंगल हो गया, फिर स्मॉल टी एक सिंगल हो गया और ये स्मॉल टी सिंगल हो गया। अब देखो यहाँ से समझते चलो, कुछ भी नहीं है। अब हम इसका कराने वाले हैं क्रॉस। तो सबसे पहले क्रॉस अगर मैं कराऊं तो मान लो मैंने ले लिया, मान लो मैंने एक बार ये और ये ले लिया, इन दोनों का कराया, तो इन दोनों का कराया तो क्या मिलेगा मुझे, कैपिटल टी स्मॉल टी। फिर मैंने इसका और इस छोटे वाले से करा दिया, तब भी मुझे कैपिटल टी और स्मॉल टी मिलेगा। फिर मैंने यहाँ पे इसका और इसका करा दिया, कैपिटल टी स्मॉल टी ही मिलेगा। फिर इसका, इसका और इसका करा दिया, कैपिटल टी स्मॉल टी मिलेगा। और ये वाली जो जनरेशन है इसको बोलते हैं एफ वन, ये वाली जो जनरेशन है इसको बोलते हैं एफ वन जनरेशन, यानी ये वाली जनरेशन क्या हुई, एफ वन। तो इसमें आप देख रहे हो कि ये भी लंबा, ये भी लंबा, ये भी लंबा, ये भी लंबा, क्योंकि भाई सीधी बात है ना, इसमें क्या हो गया, जो टी है वो डोमिनेट है और ये वाला जो स्मॉल टी है वो कमज़ोर वाला है, तो इसीलिए ये पौधा भी लंबा होगा, ये भी लंबा होगा, ये भी लंबा होगा, ये भी लंबा होगा। तो यहाँ पे तो क्या है, सभी के सभी क्या आ रहे हैं, लंबे आ रहे हैं, सभी के सभी लंबे आ रहे हैं। तो कभी भी पूछे कि F one, F one generation में फिनोटाइप रेशो क्या होता है, तो कोई रेशो नहीं बनेगा, क्योंकि सभी क्या हो रहे हैं, सभी एक जैसे हैं। फिर वहीं जीनोटाइप की बात करें तो उसका भी कोई रेशो नहीं होगा। लेकिन अब मैं इसको आगे बढ़ाऊं, और अब मैं इसको आगे बढ़ाऊं और कैसे बढ़ाऊं कि मैं कोई भी दो कह रहे, मतलब कोई भी दो चीज़ को ले लेता हूं। मान लो मैं इन दोनों में करा रहा हूं, मान लो मैं इन दोनों को ही आगे बढ़ा रहा हूं, अब इन दोनों में क्रॉस करा रहा हूं, तो ये गैमीट बनेंगे तो कैपिटल टी अलग होगा, इसका स्मॉल टी अलग होगा, इसका कैपिटल टी अलग होगा और स्मॉल टी अलग होगा। थोड़ा गैप में लिख दे रहा हूँ, सही रहेगा।
स्मॉल टी। अब देखो, अब फिर क्रॉस कराओगे तो देखो पहले कैपिटल टी और ये वाला टी मिलेगा, तो यहाँ पे क्या बनेगा, दोनों टी टी, यानी दोनों बड़े बनेंगे। फिर इसका और इस वाले से होगा, छोटे वाले से होगा तो स्मॉल टी, फिर स्मॉल टी और ये वाले कैपिटल टी का होगा तो बनेगा क्या, कैपिटल टी स्मॉल टी। फिर इसका और इसका होगा तो यहाँ पे स्मॉल टी और स्मॉल टी बनेंगे। तो ये वाली जो जनरेशन होगी, ये वाली जो जनरेशन है, ये वाली जो जनरेशन है, इसको बोलते हैं एफ टू जनरेशन, इसको बोलते हैं एफ टू जनरेशन। अब यहाँ पे क्या देखने को मिल रहा है आपको, तो यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है कि इसमें क्या हो रहा है, इसमें हो रहा है भाई कि ये वाला बड़ा है, ये भी बड़ा मिलेगा, ये भी बड़ा मिलेगा, और ये वाला क्या मिलेगा, छोटा मिलेगा। तो अब समझना, मैं आपको बोल रहा हूँ फिनोटाइप रेशो क्या होगा। फिनोटाइप रेशो क्या होगा इसका, एफ टू जनरेशन का, यानी कि मोनोहाइब्रिड में, वो ऐसा बोलेगा, क्वेश्चन बोलेगा कि मोनोहाइब्रिड में एफ टू जनरेशन में फिनोटाइप रेशो क्या होगा। फिनोटाइप का मतलब होता है फिजिकल, जो हम देख के बताएंगे। तो देख के बताएंगे का मतलब देखो, ये भी लंबा होगा, ये भी लंबा होगा और ये भी लंबा होगा, लेकिन ये बोना होगा, छोटा होगा। तो कहने का मतलब तीन तो क्या है लंबे वाले हैं, तीन तो क्या है, तीन तो क्या है लंबे वाले हैं, और एक क्या है छोटा वाला है। तो थ्री रेस टू वन होगा क्या, फिनोटाइप रेशो। ये पूछता है एग्जाम में, इसलिए इसको बता रहा हूँ आपको। ये सब चीज़ें ध्यान नहीं रखना, आप इसको सीधा रट लेना कि फिनोटाइप रेशो जो मोनोहाइब्रिड होता है उसमें फिनोटाइप रेशो थ्री रेशो वन होता है। और फिर अगर आपको याद समझ के ही ध्यान रखना तो समझा तो मैंने दिया है, लेकिन ये आपको दिमाग में ध्यान रखना पड़ेगा कि कुछ ऐसे होता है ये, और एफ टू जनरेशन में होता है, एफ वन जनरेशन में नहीं होता है। फिर अगर मैं वही बात करूँ कि जीनोटाइप रेशो क्या होगा, जीनोटाइप रेशो क्या होगा, तो जीनोटाइप में देखना, जीनोटाइप का मतलब होता है जैसे ये वाला सेम है, जैसे ये वाला सेम है तो इसको एक गिनोगे, फिर ये दो एक जैसे हैं तो इसको टू गिन लोगे, और ये फिर एक अकेला वाला है, यानी ये सेम सेम है तो सेम सेम का मतलब वन, ये कैपिटल टी स्मॉल टी वाले कितने हैं, दो हैं तो टू रेशो, और फिर ये डबल स्मॉल टी वाले दो हैं, मतलब स्मॉल टी वाला एक ही है पेयर, तो ये हो गया। तो इसका जो जीनोटाइप रेशो बनेगा वो क्या बनेगा, one raise to two raise to one. और वहीं अगर फिनोटाइप रेशो की बात करूं तो थ्री रेशो वन। चीज़ समझ में आ गई होगी। अब मैं बताऊं आपको कि ध्यान क्या रख, क्या क्या रखना है इसमें। तो पहली चीज़ तो याद रखना कि मोनोहाइब्रिड क्रॉस जो होता है वो क्यों कर रहे हैं, वो कर रहे हैं अपन, मतलब किस, इसमें क्या हो रहा है, तो इसमें होता है सिंगल ट्रायल, यानी कि केवल एक ही लक्षण के आधार पर जो है हम क्या करते हैं इसमें क्रॉस कराते हैं। अब इसमें ध्यान ये रखना है आपको कि फिनोटाइप रेशो कितना होगा मोनोहाइब्रिड में, तो होगा थ्री रेशो वन। अगर जीनोटाइप रेशो पूछे तो one raise to two raise to one होगा। लेकिन ये कौन सी जनरेशन में होगा, तो एफ टू जनरेशन में होगा, ना कि एफ वन जनरेशन में, क्योंकि इसमें तो सब एक जैसे हैं ना, सब एक जैसे हैं, तो फिर इसमें किस आधार पे करेंगे, कोई आधार ही नहीं है। लेकिन इसमें रेशो निकल के आ रहा है, इसलिए ये रेशो बनेगा।
चीज़ समझ में आ गई होगी। और स्क्रीन फिर आगे समझते हैं डाई हाइब्रिड क्रॉस के बारे में। तो इसमें कुछ नहीं होता, इसमें क्या लेते हैं हम, टू ट्राइट्स लेते हैं, यानी दो लक्षण लेते हैं। जैसे कि मोनोट्राइट्स में क्या था, सिंगल ट्राई सिंगल लक्षण लिया था, इसमें दो लक्षण लेते हैं। जैसे कि भाई हमने यहाँ पे ले लिया शुद्ध लंबा पौधा और शुद्ध बोना पौधा, और साथ में ले लिया क्या, शुद्ध लाल कलर और शुद्ध सफेद कलर। अब हम इसका क्या करा रहे हैं, क्रॉस करा रहे हैं। तो देखो इसमें क्या होगा, सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे इनको क्या लिखा जाएगा, अलग अलग लिखा जाएगा। तो इसमें हो जाएगा कैपिटल टी कैपिटल आर, भाई कैपिटल टी के साथ कैपिटल आर हो गया, और फिर से कैपिटल टी के साथ कैपिटल आर हो गया, यहाँ पे स्मॉल टी के साथ स्मॉल आर, स्मॉल टी के साथ स्मॉल आर. आप समझो अब यहाँ से क्या होगा इनका, ये देखो इसका इसके साथ करा लो, फिर क्या होगा यहाँ से निकल के क्या रिजल्ट आएगा, निकल के रिजल्ट आएगा capital T small T capital R small R. फिर इसका इसके साथ करा लो, तब क्या निकल के आएगा, capital T small T capital R small R. फिर इसका और इसका करा लो, तो इसमें क्या आएगा, capital T small T capital R small R. फिर इसका और इसका करा लो, तो यहाँ पे भी वही capital T small T capital R small R, ये आ गया। अब क्या है भैया देखो, ये तो ये हो गई एफ वन जनरेशन, ये हो गई एफ वन जनरेशन, लेकिन इसमें तो कुछ मिलना नहीं क्योंकि सब एक जैसे आ रहे हैं। तो फिर इसका आगे और ज़्यादा क्या होगा, क्रॉस होगा, क्रॉस होगा और फिर क्या होगा, रिजल्ट निकल के आएगा। तो रिजल्ट क्या निकलेगा वो मैं बता दे रहा हूँ। वैसे अगर आपको देखना ही है तो देखो क्या है, इस चित्र में देख सकते हो आप, चित्र में जो है पीला बीज लिया हुआ है और गोल है, दूसरी तरफ हरा बीज लिया हुआ है जो कि कैसा है, थोड़ा सा रिंग शेप का, यानी कि थोड़ा सा उसकी जो सरफेस है थोड़ी इस टाइप की सरफेस है ना, ग्रीन कलर का और एक येलो कलर का, और उन दोनों का क्रॉस कराया है तो इतना ज़्यादा रिजल्ट निकल के आया। मैं यहाँ पे बता नहीं रहा हूँ क्योंकि ज़्यादा उपयोग नहीं है उसका। आप तो केवल ये याद रखो कि डाई हाइब्रिड में फिनोटाइप रेशो क्या होता है, तो nine ratio three ratio three ratio one. और वहीं अगर मैं जीनोटाइप रेशो की बात करूं तो वो क्या होता है, याद रखने के लिए वैसे ही कुछ विशेष नहीं है, ये क्या है nine ratio three ratio three ratio one, और जो जीनोटाइप रेशो उसमें कुछ नहीं, one two one two one two one two four one two one two, ये है सिंपल सा रेशो है, इसको जो है याद रख लेना, बस इतना ही है इसमें। फिनोटाइप रेशो ये, जीनोटाइप रेशो ये, और बाकी मैंने इमेज में आपको बता ही दिया कुछ इस प्रकार से इसका क्या होगा, क्रॉस होगा। बाकी यहाँ पे समझने की उसको कोई ज़रूरत नहीं है, जो मोनो हाइब्रिड वाला था वो मैंने आपको काफ़ी अच्छे तरीके से समझा दिया था। ये ऐसा क्रॉस होता है, फिर आगे होता है एफ टू जनरेशन में, और ये उसका फिनोटाइप रेशो और जीनोटाइप रेशो है। तो ठीक, इसका ले लो स्क्रीनशॉट।
अब आगे देख लेते हैं मेंडल के नियम के बारे में। तो मेंडल ने मोनोहाइब्रिड क्रॉस और डाई हाइब्रिड क्रॉस के आधार पर तीन नियम दिए थे। पहला है प्रभाविता का नियम, लॉ ऑफ डोमिनेंस बोलते हैं इसको। दूसरा है पृथक्करण का नियम, लॉ ऑफ सेग्रीगेशन, और तीसरा है स्वतंत्र आव्यूहन का नियम, जिसको बोलते हैं लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट। तो ये तीन नियम दिए थे। अब समझते हैं कि आखिरकार पहला नियम क्या है। तो पहला नियम नाम से समझ में आ रहा, प्रभाविता का नियम, डोमिनेंस की बात कर रहे हैं ना, डोमिनेट। अभी जैसे हमने पढ़ा था कि जैसे सपोज सिंपल एक फूल है जो कि येलो कलर का है और एक दूसरा फूल है जो कि मान लो रेड कलर का है, ठीक है। तो इसमें ये जो येलो वाला है ना, ये अगर डोमिनेट होगा, ये अगर डोमिनेट होगा और ये रिसेसिव होगा, तो ये आपको ही पता कि इनका क्रॉस कराने पे जो कलर हमको मिलेगा वो येलो ही मिलेगा, क्योंकि डोमिनेट है ना एक। कहने का मतलब ये है कि इस नियम में, इस नियम के हिसाब से क्या होता है कि दोनों में से कोई एक लक्षण जो है देखने को मिलेगा। अब हो ये रहा है कि जैसे मान लो हमने लंबा पौधा लिया और हमने छोटा पौधा लिया तो हमको लंबा पौधा देखने को मिल गया, तो कोई भी एक चीज़ हमको देखने को मिलेगी, कोई भी एक चीज़ हमको देखने को मिल रही। जैसे यहाँ पे येलो और रेड लिया तो हमको येलो कलर देखने को मिल रहा। हो सकता अगर मान लो डोमिनेट कलर रेड होता और फिर हम येलो और रेड का जो है क्रॉस कराते तो हमको फिर जो है कौन सा कलर देखने को मिलता, लाल देखने को मिलता, यानी रेड देखने को मिलता। तो ये कहानी किसके हिसाब से हो रही, प्रभाविता के नियम के हिसाब से। लेकिन इसमें अपवाद में जैसे कि फोर ओ क्लॉक प्लांट है, स्नैपड्रैगन या डॉग फ्लावर है, और उसमें A B O blood group जो कि हमारे अंदर होता है, तो ये सब क्या है, अपवाद है। अपवाद कैसे हैं कि हो ये रहा है कि भैया जैसे मान लो इन्होंने मान लो जो है एक रेड कलर लिया, एक वाइट कलर लिया, एक रेड कलर लिया, एक वाइट कलर लिया, तो एक इस नियम के हिसाब से क्या होना चाहिए, इस नियम के हिसाब से ये होना चाहिए कि अगर मान लो लाल कलर डोमिनेट होता तो लाल कलर दिख जाता, अगर वाइट होता तो वाइट दिख जाता। लेकिन हो ये रहा है कि इन दोनों को मिला के एक नया कलर बन के यहाँ पे आ जा रहा है, एक नया कलर बन के बीच में आ जा रहा है। मान लो रेड और इसको मिलाए, मान लो पिंक कलर बन गया ना, गुलाबी कलर मिल गया, तो कहीं ना कहीं ये नियम यहाँ पे फेल हो रहा है ना। आई बात समझ में कि नहीं आई? देखो चीज़ को समझो। जैसे मान लो एक, एक सिंपल उदाहरण ले लेते हैं। मान लो एक हम जो है डॉग की बात करें, उसकी जो स्किन है वो ब्लैक है, पूरी ब्लैक है। एक दूसरा डॉग ले लिया है ना, ये ये मेल है, ये फीमेल है, ठीक। इसकी जो, इसकी जो स्किन का कलर है वो वाइट है, ठीक, वाइट है। अब इन दोनों का जब क्रॉस हुआ ना, तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि ब्लैक ही जो बच्चा होगा वो ब्लैक ही हो या वाइट ही हो। वो ऐसा भी हो सकता है कि ब्लैक स्किन हो और उस पर वाइट वाइट क्या हो, धब्बे हो। ऐसा भी हो सकता है वाइट कलर हो और ब्लैक ब्लैक धब्बे हो। चीज़ को समझना मैं क्या बताना चाह रहा हूँ आपको, यहाँ पे ये नियम जो है वो फेल हो रहा है। क्यों? क्योंकि इस नियम के हिसाब से <coughs> या तो बच्चा ब्लैक होना चाहिए या वाइट होना चाहिए, लेकिन अगर दोनों को मिला के आ रहा है तो फिर ये नियम क्या हो रहा है, फेल। ऐसे ही फूल के साथ हो रहा था, तो ये अपवाद है, ये नाम आपको याद रखना। फिर बात करते हैं अगला, पृथक्करण का नियम। पृथक्करण का नियम कुछ भी नहीं है, जो गैमीट बनते हैं, जैसे देखो हमने बोल दिया कि भाई ये कैपिटल टी कैपिटल टी, ये स्मॉल टी स्मॉल टी, तो उसके बाद क्या होता है, ये ऐसा ले लो, कैपिटल टी स्मॉल टी ले लिया हमने, है ना, कैपिटल आर स्मॉल आर ले लिया। तो इसमें क्या होगा, शुद्धता का नियम ये कहता है, जैसे ही पृथक्करण, देखो उसमें लिखा हो पृथक्करण, पृथक्करण का मतलब यहाँ पे जो गैमीट बनते तो कैसा होता है, ये टी अलग हो जाता है, ये स्मॉल टी यहाँ पे अलग हो जाएगा, ये कैपिटल आर अलग हो जाएगा, ये स्मॉल आर अलग हो जाएगा। तो ये पूरा शुद्ध है ना, ये पूरा शुद्ध है ना, इसलिए इसको शुद्धता का नियम भी बोलते हैं। ये वाला टी पूरा शुद्ध है, ये स्मॉल टी पूरा शुद्ध है, ये कैपिटल आर पूरा शुद्ध है और ये स्मॉल आर पूरा शुद्ध है, लेकिन ये पूरा शुद्ध नहीं है। तो ये जो है यहाँ पे आने के बाद जब ये जो है डिवाइड होते हैं, यानी कि यहाँ पे गैमीट बनते हैं, तो इसको ही शुद्धता का नियम बोलते हैं, यही पृथक्करण का नियम है। समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं स्वतंत्र आव्यूहन का नियम। स्वतंत्र आव्यूहन का नियम क्या है, उसमें ऐसा था भाई कि कोई भी चीज़, जैसे मान लो ये कैपिटल टी स्मॉल टी है, है उसके बाद में कैपिटल आर और स्मॉल आर है। अब अगर मैं इन दोनों का क्रॉस कराऊं, इन दोनों का अगर मैं क्रॉस कराऊं तो इसमें कुछ भी हो सकता है भाई। ये वाला जो टी है, ये वाला जो टी है, मान लो ये रेड कलर है तो इस रेड कलर के साथ भी जा सकता है। ये वाला जो टी है, ये मान लो येलो कलर है तो इसके साथ भी जा सकता है। ये क्या है, स्वतंत्र है, यानी कि आपस में कैसे भी क्या कर सकते हैं, क्रॉस कर सकते हैं। यहाँ पे क्या है, स्वतंत्र है, स्वतंत्र रूप से हैं, वो कैसे भी करके जो है वो मिल सकते हैं। लेकिन क्या है अपवाद में, जैसे कि फ्रूट फ्लावर या ड्रोसोफेलिया जो है, ड्रोसोफिला, तो उसमें क्या है ना कि ये चीज़ वहाँ पे फॉलो नहीं हो रही। ये कहने का मतलब ये, ये तो देखो एक वो मक्खी जैसे देखने को देखा होगा, फूल के ऊपर बैठता है, उसी को बोलते हैं। तो ये, ये वाले नियम में क्या था, ये स्वतंत्र था। लेकिन यहाँ पे जो अपवाद है ना, उसमें क्या हो रहा है, कुछ चीज़ों में ये ऐसा नहीं होगा। ऐसा होगा कि रेड, ये जो ये जो बड़ा वाला पौधा है ना, या फिर जो जिसको अपन टी बोल रहे हैं, ये टी पर्टिकुलर किसी एक के साथ ही क्या जाएगा, क्रॉस करेगा, यानी फिक्स। यहाँ पे क्या हो गया, फिक्स हो गया। इसके आधार पे क्या है, फिक्स है कि ये, ये जो बड़ा वाला टी है वो बड़े वाले आर के साथ ही क्रॉस करेगा, उसके अलावा किसी और के साथ क्रॉस नहीं करेगा। फिर ये वाला जो टी है वो पर्टिकुलर इस आर के साथ ही करेगा, स्मॉल आर के साथ। तो यहाँ पे फिक्स है। अब इस नियम का तो क्या हो गया, अपवाद हो गया ना वो चीज़, क्योंकि ये नियम ये कह रहा था कि स्वतंत्र है, किसी के भी साथ कोई भी मिल सकता है। लेकिन यहाँ पे क्या हो गया, ये अपवाद हो गया। तो अपवाद में क्या था इसका, फ्रूट फ्लाई या फिर ड्रोसोफिला जो है, नाम याद रखना। तो ये थे नियम किसके, मेंडल के।
फिर आगे समझते हैं कुछ याद रखने वाली बातें, जैसे कि प्रायोगिक अनुवांशिकी का जनक पूछे या सेक्स लिंकेज की खोज किसने की पूछे, तो दोनों में क्या लगाना है, थॉमस हंट मॉर्गन या टी एच मॉर्गन, याद रखने वाली बात है। फिर पुनेट स्क्वायर, तो पहली चीज़ तो समझो कि ये है क्या आखिर, कुछ भी नहीं भाई। देखो जैसे अभी हमने पढ़ा था, कोई भी दो चीज़ का अगर क्रॉस करा रहे हैं, मान लो कैपिटल टी कैपिटल टी है, स्मॉल टी स्मॉल टी, इसका जब भी हम क्रॉस कराएंगे तो हमारे पास जो रिजल्ट निकल के आएंगे वो कितने आएंगे, चार आएंगे। फिर अगर हम इन जो चार रिजल्ट आए उनका अगर क्रॉस कराते हैं तो हमारे पास जो रिजल्ट निकल के आएंगे वो कितने आएंगे, सोलह। तो कहीं ना कहीं समझ में आ रहा है, दो के कराए थे तो उसका स्क्वायर चार रिजल्ट आया, अगर चार का हम करा रहे हैं तो चार का स्क्वायर कितने, सोलह रिजल्ट निकल के आ रहे हैं। यानी स्क्वायर में चल रहा है ना, ये किस में चल रहा है, स्क्वायर में चल रहा है। और इसकी जो खोज थी वो पुनेट नाम के वैज्ञानिक ने की थी, इसलिए इसको क्या बोल दिया, पुनेट स्क्वायर। यानी कि अगर दो चीज़ का क्रॉस करा रहे हैं तो रिजल्ट कितने आने वाले हैं, चार आने वाले हैं। वहीं अगर यदि हम चार का क्रॉस करा रहे हैं तो रिजल्ट कितने आने वाले हैं, सोलह आने वाले हैं। तो बस ऐसा है, सिंपल है। फिर मेंडल के हिसाब से जो जीन है उसको क्या कहा उन्होंने, फैक्टर कहा। बस वैसी टर्म है, याद रखना। अच्छा, कोई भी बच्चा होता है ना तो उसमें क्या होता है, पचास परसेंट जीन जीन जो होते हैं वो मदर के होंगे और पचास परसेंट क्या होंगे, फादर के होंगे। फिर एक चीज़ और कि जैसे जो एलील है वो सेम सेम है, जैसे ये भी कैपिटल टी ये भी कैपिटल टी, तो इसको क्या बोलेंगे, संयुग्मक बोलेंगे। वहीं जैसे मान लो एक ये कैपिटल टी था और ये स्मॉल टी था, तो इसको क्या बोल देते हैं, विषम युग्मक बोलते हैं। एपिस एपिस्टेसिस क्या है, एपिस्टेसिस कुछ नहीं होता भाई। जैसे अभी तक हमने क्या पढ़ा था, कैपिटल टी स्मॉल टी है, कैपिटल टी स्मॉल टी, तो उसमें हमने क्या चीज़ देखी थी कि अगर ये चीज़ आ रही है तो इसमें क्या होता है, ये जो कैपिटल टी होता है ना वो इसको दबा देता है और पौधा कैसा होता है, लंबा होता है। पौधा कैसा होता है, लंबा होता है। तो बात वही हो रही है कि जब एक जब एक जीव की जोड़ी दूसरी जोड़ी के प्रभाव को क्या करते हैं, दबा दे। जैसे कि इसमें स्मॉल टी दब गया लेकिन ये वाला टी क्या हो गया, उभर गया, तो इसी चीज़ को क्या बोलते हैं, एपिस्टेसिस बोलते हैं। तो इसको इतना ध्यान रखना। फिर आगे समझते हैं जैव विकास के बारे में। तो देखो इसमें मैं ज़्यादा डिटेल में बात नहीं करूंगा, जितना एग्जाम के हिसाब से ज़रूरी केवल उन्हीं चीज़ों पे बात होगी और वो भी वन लाइनर फॉर्म में। ये इतना का इतना याद कर लेना और इससे रिलेटेड सारे क्वेश्चन आपके हो जाएंगे। फिर भी देखो मैं समझाता हूँ आपको कि जीवों की उत्पत्ति, क्रमिक परिवर्तन या जीवों का इतिहास, यही इस पर अध्ययन करना ही क्या कहलाता है, EVOLUTION कहलाएगा। अब समझना कि ये जो चीज़ है, जैसे इसमें एक वर्ड आ गया क्रमिक परिवर्तन। अगर मैं आपको एकदम नॉर्मल और एकदम सादी सी भाषा में बताऊँ ना, जब आप कोई नई नौकरी ज्वाइन करते हैं या आपने कोई नया स्कूल ज्वाइन किया, कहीं भी नए वातावरण में आप जाते हो ना, तो लोग नहीं बोलते अभी टाइम लगेगा पर धीरे धीरे आप भी माहौल में ढल जाओगे। ढल जाओगे का मतलब समझ रहे हो, यहाँ पे भी यही होता है जीवों के साथ में। क्या होता है, जब कोई भी चीज़ है, जीव की अगर उत्पत्ति हुई है तो उसको क्या है कि वहाँ पे पलना, उसको देखो पानी भी चाहिए, उसको जो है सूर्य प्रकाश भी चाहिए, उसको खाने के लिए भोजन भी चाहिए, और उतनी कठिन परिस्थिति में उसको अपना जीवन यापन करना है, तो उसको क्या है कुछ ना कुछ परिवर्तन तो लाना पड़ेगा। बस इन्हीं चीज़ों पे इसमें मेनली क्या की जाती है, बात की जाती है। तो देखो सबसे पहले अगर मैं बात करूँ आपको तो पहला जो इस पे, इस चीज़ पे जो अध्ययन करना चालू किया था लेमार्क ने किया। लेमार्क ने जो है सबसे पहले क्या किया, इस चीज़ पे अध्ययन किया। तो पहला है उनका उपार्जित लक्षणों का वंशानुगत सिद्धांत है, कुछ भी नहीं भाई। देखो जैसे अभी जो भी ये वीडियो देख रहा है वो अपने एक बार अपने माँ बाप को देखना और अपने आप को देखना, बहुत सारे चेंजेस मिलेंगे, यानी कि आप बिल्कुल अलग ही दिखोगे उनसे। हाँ, कुछ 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 में होती है सिमिलरिटी, लेकिन उतनी सिमिलरिटी नहीं आएगी, उतनी सिमिलरिटी नहीं आएगी। जैसे कि सिंपल है ना भाई, देखो आप क्या अलग दिखोगे, तो वही बात हो रही है कि लक्षण जो होते हैं ना वंशानुगत के हिसाब से चेंज होते हैं। क्या होते हैं? चेंज होते हैं, परिवर्तन होता है। हमारे माता पिता जैसे दिखते हैं वैसे हम दिखें ये बिल्कुल संभव नहीं है, बहुत अलग दिखते हैं, क्योंकि हम क्या है, सेक्सुअली रिप्रोडक्शन वाली बात होती है यहाँ पे। फिर आगे बात करते हैं कि इनकी एक बुक है फिलोसफी जूलॉजिक, नाम याद रखना, केवल याद ही रखना है, फिलोसफी जूलॉजिक बुक किसकी है, तो लेमार्क की है। फिर आगे बात करें use and disuse of organ. देखो ऐसे बहुत सारे पॉइंट हैं, ये एक, एक दो पॉइंट नहीं है, ऐसे कई पॉइंट है, पर क्या है मैं वो बता रहा हूँ जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे कि use and disuse of organ, सीधी बात है, जिसका यूज़ आप करोगे ना, जिसका यूज़ आप करोगे, जिस भी ऑर्गन का आप यूज़ करोगे, अंग का उपयोग करोगे, वो ज़्यादा विकसित होगा। वहीं जिसका उपयोग नहीं करोगे उसका जो है वो ख़त्म हो जाएगा। जैसे कि मैं आपके अपने शरीर में बात करूं तो क्या होते हैं बहुत सारे वेस्टिजल ऑर्गन, जैसे कि ये कान का पिन्ना वाला भाग है, अक्कल दाढ़ है, उसके बाद में जो वर्टिब्रल कॉलम होता है उसका लास्ट वाला टेल वाला भाग वो है, उसके बाद में अपेंडिक्स है। तो ये सब क्या है, वेस्टिजल ऑर्गन है, एक समय बाद क्या होंगे, खत्म हो जाएंगे। जैसे ये मेरा कान है, ये काफ़ी छोटा है, मेरा कान का जो साइज है वो मेरे भांजे के कान के बराबर है, और मेरा जो भांजा है वो भी चार ही साल का है। ये कान क्या होंगे, धीरे धीरे करके क्या हो जाएंगे, गायब हो जाएंगे। अभी मेरा तो धीरे ही से छोटा समझ में आने लगा मेरे को, ये गायब होने में बहुत साल लगेंगे, लेकिन ये गायब हो जाएगा। क्यों? क्योंकि इसका यूज़ नहीं है ना, ये पिन्ना वाले भाग का कोई उपयोग नहीं है। तो वही बात है कि use and disuse of organ, जो ऑर्गन यूज़ में आएंगे वो क्या होंगे, विकसित होंगे, और जो यूज़ में नहीं आएंगे वो खराब हो जाएंगे, यानी कि ख़त्म हो जाएंगे। तो ये कुछ इस प्रकार की चीज़ें इन्होंने बताई। फिर आए चार्ल्स डार्विन। चार्ल्स डार्विन ने जो है ना काफ़ी गहन अध्ययन किया इस चीज़ों पे, इसीलिए इनको जो है ना जैव विकास का सिद्धांत, मतलब जैव विकास के जनक या जैव विकास का सिद्धांत किसने दिया, तो चार्ल्स डार्विन ने किया। और इन्होंने क्या था, एक जहाज़ पकड़ लिया था बीगल नाम का, उस पर कई साल तक क्या की, यात्रा की और देखा कि कैसे कैसे जीवों में परिवर्तन आ रहे हैं, बहुत सारे अध्ययन किया, जैसे कि थ्योरी ऑफ नेचुरल सिलेक्शन, प्रकृति का चयनवाद सिद्धांत, द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज, तो इन सब पे क्या किया, गहन अध्ययन किया। अच्छा, इनकी एक चीज़ और बताऊं, लेमार्क, लेमार्क जी ने क्या कहा था कि जैसे जिराफ है, तो जिराफ जो है वो पहले मतलब छोटा ही हुआ करता था, उसकी गर्दन भी छोटी रहती थी और सामने के जो पैर है वो भी छोटे हुआ करते थे। लेकिन क्या था, घास खाते खाते घास खत्म हो गई। अब धीरे धीरे अब उसको सर्वाइव तो करना है उस कंडीशन में, तो क्या हुआ कि वो पेड़ पौधों को खाने लगे, पेड़ पौधों को खाने लगे तो उनकी हाइट ज़्यादा पेड़ पौधों की, तो धीरे धीरे उचक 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 के खाते थे।
तो क्या हुआ, धीरे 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 समय बीतता गया, परिवर्तन होता गया, परिवर्तन होता गया, और फिर क्या हुआ, जिराफ की आगे की टांगें बड़ी हो गई, यानी कि आगे से मडघाट क्या हो गया उसका, पहले मडघाट यूं था, फिर मडघाट क्या हो गया, आगे से उठ गया, क्योंकि आगे की टांग क्या हो गई, बढ़ गई, और गर्दन भी क्या हो गई, लंबी हो गई, जिस जिससे कि क्या है, पेड़ पौधों को खाने में उनको क्या हुई, आसानी हुई। तो ये चीज़ इन्होंने बताई थी। फिर इन्होंने भी एक चीज़ बताई थी, जैसे कि वो चिड़िया की जैसे चोंच होती है, तो ज़रूरत के हिसाब से सभी की अलग अलग होती है, एक जो लकड़ी में भी छेद कर देती है, और तोते की चोंच कैसी होती है, अलग होती है, और कई पक्षियों की चोंच, कोई मछली पकड़ रहा है, समझ रहे हो, सब अलग अलग प्रकार से क्या है, ढली हुई हैं। तो चोंच पे भी इन्होंने अध्ययन किया था, किसने, चार्ल्स डार्विन ने। जैव विकास का सिद्धांत हो गया, थ्योरी ऑफ नेचुरल सिलेक्शन, सीधी बात है, प्रकृति के हिसाब से रहना बहुत ज़्यादा जरूरी है। अगर अगर आपको प्रकृति में जीवन यापन करना है और वहाँ पे मान लो कोई ऐसी ऐसी जगह हो गई जहाँ टेम्परेचर ज़्यादा है, अब वहाँ पे जीवन यापन करना है, तो वो अपन जो है टेम्परेचर को थोड़ी बदल सकते हैं, अपन अपने आप को बदल सकते हैं, वो परिवर्तन करना है, अपने आप को बदलना है। तो बस इन सब में इसी चीज़ की बात की गई, द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज, सब वही चीज़ें। होता क्या है, अगर मान के चलो आप परिवर्तन नहीं करते हो, मान लो कोई जीव है, कोई जंतु है, वो परिवर्तन ही नहीं कर रहा है, तो वो कैसे सर्वाइव कर पाएगा, वो तो मर जाएगा ना, वो तो मर जाएगा। इसलिए उसको प्रकृति के हिसाब से ढलना पड़ेगा, उसको अपने आप को प्रकृति के हिसाब से ढलना पड़ेगा। बस इन्हीं सब चीज़ों पे जो है थ्योरी दी गई है। तो मैं ज़्यादा डिटेल नहीं बात कर रहा हूँ, केवल आप इतना जो है ये दोनों पॉइंट पे इतना ध्यान रखना। फिर अगला उत्परिवर्तन का सिद्धांत, theory of mutation, Hugo de Vries ने दी थी। ये नाम बिल्कुल याद रखना, क्योंकि ये सारी चीज़ें वन लाइनर फॉर्म में बहुत ज़्यादा पूछी जाती हैं। वो पूछ लेगा कि थ्योरी ऑफ म्यूटेशन किसने दी थी, तो ह्यूगो डी व्रीज ने दी थी। अच्छा, थ्योरी क्या थी, कुछ नहीं है भैया, जैसे ये लोग बोल रहे थे कि परिवर्तन होने में समय लगता है, और इन्होंने इन्होंने कह दिया कि भाई परिवर्तन जो होता है तुरंत हो जाता है, यानी तुरंत नेक्स्ट पीढ़ी में जो है परिवर्तन देखने को मिलेगा। और इन्होंने जो है प्रैक्टिकल के लिए पौधों पे प्रैक्टिकल किया था, बस आप इतना ध्यान रखो। जैव विकास का आधुनिक सिद्धांत ये किसने दिया था, तो न्यू डार्विनिज्म ने दिया था, केवल याद रखना है। Survival of the fittest theory, देखो ये हर्बर्ट स्पेंसर की है, किसकी है, survival of the fittest theory Herbert Spencer की है। लेकिन एक चीज मैं आपको बताऊं कि बाद में इस पे जो ज्यादा काम किया ना वो डार्विन ने किया, क्योंकि भाई सर्वाइव करने के लिए वही बात है कि प्रकृति के हिसाब से आपको बदलाव लाना पड़ेगा, अगर आप बदलाव नहीं लाओगे तो आपका हो जाएगा निपटारा, सीधी सी बात है। फिर बात करते हैं द ओरिजिन ऑफ लाइफ. अब देखो द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज किसकी है, चार्ल्स डार्विन की है, लेकिन द ओरिजिन ऑफ लाइफ ये किसकी है, ओपेरिन की है, जीवन की उत्पत्ति। तो ये सब बुक्स हैं, ये भी बुक है, बहुत सारी बुकिंग हैं इसमें, तो आपको जो है इनके नाम याद रखना है और इसमें ज़्यादा डिटेल में आप घुसने की कोशिश मत करना, जितना बताया है बस उतना इसका ध्यान रख लेना और इसका ले लो स्क्रीनशॉट। तो ठीक है, इस क्लास को इतना ही रखते हैं, नेक्स्ट टॉपिक हम अगली क्लास में पढ़ेंगे। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। जय हिंद।